दृष्टि बिहार में अब हम लोग आज देखेंगे बिहार में बौद्ध एवं जैन धर्म। बिहार में जन्मे जैन तीर्थकर, तो दसवें तीर्थकर जो थे वो शीतलनाथ थे। बारहवें तीर्थकर वसुपूज्य थे जिनकी जन्मभूमि चंपापुरी थी जो भागलपुर के निकट है। उन्नीसवें तीर्थकर मल्लीनाथ थे जिनकी जन्मभूमि मिथिला है। और बीसवें तीर्थकर सुवत्रनाथ जिनकी जन्मभूमि राजगृह और इक्कीसवें तीर्थकर नमीनाथ जन्मभूमि मिथिला। अब आते हैं महावीर और बिहार में। इनका जन्म जो था महावीर का वैशाली में हुआ था, बसाड़ मुजफ्फरपुर। केवल की प्राप्ति हुई थी रिजुपालिका नदी के तट पर और जृंबिक ग्राम में साल वृक्ष के नीचे। प्रथम उपदेश इन्होंने दिया था राजगृह में बराकर नदी के तट पर विपुलाचल पहाड़ी पर। और इनका प्रथम वर्षावास था अस्तिका ग्राम और निर्वाण पावापुरी राजगृह के समीप। तो यहाँ पर कुछ परीक्षा के दृष्टि से जो है इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि बिहार में निर्वाण करने वाले तीर्थकरों की संख्या दो, पहला महावीर पावापुरी और वसुपूज्य चंपा, और सम्मेत शिखर झारखंड का निर्वाण प्राप्त करने वाले तीर्थकरों की संख्या बीस है। अब आते हैं हम लोग जैन संगीतियों पर। प्रथम संगीति, द्वितीय संगीति। प्रथम संगीति जो है उसका स्थान पाटलिपुत्रा था। अध्यक्ष जो थे अध्यक्ष जो थे स्थूलभद्र थे। वर्ष तीन सौ दस ईस्वी पूर्व में था। परिणाम था गुप्त ग्रंथों का संकलन, श्वेतांबर और दिगंबर का विभाजन। अब द्वितीय संगीति जो है इसका स्थान था बल्लभी, गुजरात में है। अध्यक्ष देवर्धि क्षमाश्रमम, वर्ष पाँच सौ बारह ईस्वी पूर्व और परिणाम ग्रंथों का ही संकलन। अब आते हैं हम लोग बौद्ध संगति में। प्रथम संगति, इसके अध्यक्ष जो थे महाकश्यप थे। वर्ष चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, स्थान राजगृह, सप्तवर्णी गुफा, शासक आजात शत्रु। द्वितीय संगीति वर्ष तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, स्थान वैशाली, अध्यक्ष सुबुकामी, शासक कालाशोक। इसमें मुख्य कार्य हुए थे स्थिविर और महासंघिका में विभाजन। तृतीय संगति, अध्यक्ष मोगलीपुत्तिस, शासक अशोक, प्रमुख कार्य अभिधम्म पिटक का संकलन, स्थान पाटलिपुत्र, वर्ष दो सौ सैतालीस ईस्वी पूर्व। अब आते हैं चतुर्थ संगति पर। इसका स्थान कुंडल वन कश्मीर, समय पहली सत, पहली शताब्दी ईस्वी पूर्व, शासक कनिष्क और प्रमुख कार्य हीनयान एवं महायान में विभाजन। अब आते हैं बिहार स्थित बौद्ध महाविहार में, जिसमें कुम्हरार महाविहार ये पटना में अवस्थित है। तिलधक महाविहार ये नालंदा के समीप तिल्लास गांव में है। और जगदल महाविहार अवस्थित गंगा व तोया नदी के संगम पर जगदल गांव, ये बांग्लादेश में है, वहां पर है। और संस्थापक पालवंशीय शासक रामपाल। लौरिया नंदनगढ़ महाविहार स्थिति वर्तमान बेतिया, पश्चिम चंपारण जिला में, और यहाँ पर ही टकसाल के साक्ष्य मिले हैं। टकसाल जहाँ पर सिक्कों को ढाला जाता है। श्वेतपुर महाविहार, इसकी अवस्थिति इसकी अवस्थिति है हाजीपुर के निकट चेचर ग्राम में। इसमें विशाल स्तूप जो संभवतः आनंद की है ये मिली है।
अब हम लोग पढ़ेंगे बिहार स्थित प्राचीन विश्वविद्यालय। तो नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में। इसका संस्थापक कुमार गुप्त प्रथम थे। इसमें तीन महत्वपूर्ण पुस्तकालय थे, रत्नासागर, रत्नोदिधि और रत्नरंजन। कहते हैं जो करोड़ों की संख्या में यहाँ पर पुस्तक थी। कुलपति इसके शीलभद्र थे वेनशांग के समय में, और धर्मपाल शीलभद्र से पूर्व राहुल मुत्र इत्स्यंग के समय में, और राहुल भद्र अंतिम कुलपति। अब उदंतपुरी विश्वविद्यालय, इसके संस्थापक गोपाल थे। इसकी अवस्थिति वर्तमान बिहार शरीफ में है और ये तंत्र विद्या का केंद्र हुआ करता था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय कोसी व गंगा के संगम पर स्थित था। संस्थापक धर्मपाल है। इन्हें विक्रमशील की उपाधि मिली थी। वज्रयान संप्रदाय के प्रमुख थे और प्रमुख विद्वान दीपांकर, श्री ज्ञान, अक्षित, वैरोचन, रक्षित और अभयंकर गुप्त आदि थे। अब हम लोग पढ़ेंगे मध्यकालीन बिहार। बख्तियार खिलजी का आक्रमण बारहवीं शताब्दी के अंत में आक्रमण हुआ था। नालंदा, विक्रमशिला एवं उदंतीपुरी विश्वविद्यालय को नष्ट किया। इसके ये चीजों के स्रोत कहाँ से मिलते? तबकाते नासरी रियाज उस सलातीन से। इसकी मृत्यु अली मर्दान नामक सैनिक अधिकारी द्वारा बख्तियार खिलजी की हत्या कर दी गई। समकालीन बिहार शासक जो थे उस समय गोविंद पाल मगध में, इंद्रधुन मुंगेर में, उत्तर बिहार का कर्नाट वंश नरसिंह देव इसके नजराना पेश किया। चेरो वंश उदय पाल वंश के पतन के बाद क्षेत्र शाहबाद, पलामू, चंपारण, सारण, मुजफ्फरपुर। महानतम शासक मोदिनी राय पलामू। चेरो राज्य के चार विभाग विहिया, तिरावन, भोजपुर, चैनकपुर, देव मार्कंड। नुहानी राजवंश संस्थापक दरिया खान नुहानी, सिकंदर लोदी का ये प्रशासक था। प्रथम स्वतंत्र शासक बहार खान नुहानी था और शेरशाह सूरी द्वारा इसका अंत किया गया था। सल्तनत कालीन बिहार। इल्तुतमिश बारह सौ पच्चीस ईस्वी में बिहार पर आक्रमण करने वाला था। बिहार शरीफ बाढ़ और लखनौती पर अधिकार किया। इसने पुत्र नसरुद्दीन मोहम्मद द्वारा लखनौती के हिसमुद्दीन पर विजय प्राप्त की और प्रथम सूबेदार मलिक अलाउद्दीन जानी था। बलबन तुगरिल खां के विद्रोह को दबाने हेतु बिहार आया था। बिहार एवं बंगाल का पृथक्करण किया। खिलजी वंश के बारे में आते हैं। बंगाल के शासक रुकुद्दीन कयाउस का आधिपत्य था। दरभंगा के राजा शक्र सिंह द्वारा अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति शेख मोहम्मद इस्माइल पर विजय प्राप्त की गई थी। तुगलक वंश गयासुद्दीन तुगलक तिरहुत में टकसाल का स्थापना करने वाला, फिरोज शाह तुगलक जामा मस्जिद दरभंगा का निर्माण और तिरहुत में बैनियार वंश की स्थापना। अब आते हैं मुगल कालीन बिहार। तो प्रथम मुगल सूबेदार खान खाना मुनीम अकबर, हाजीपुर दुर्ग विजय पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, मिथिला विजय पंद्रह सौ पचहत्तर में और बिहार को मुगल सूबा घोषित किया पंद्रह सौ अस्सी में। जहांगीर शाहजादा खुर्रम का विद्रोह हुआ था। फर्रुखसियर अजीमाबाद पटना में इसका राज्याभिषेक हुआ था। बिहार के प्रमुख मुगल सूबेदार अकबर खां, जहांगीर खां, औरंगजेब खां और शाहजहां खां। शेरशाह सूरी के बारे में बात करते हैं हम लोग। बचपन का नाम फरीद था। पिता हसन खां जो सासाराम के जागीरदार थे। उपाधियां शेर खां हजरत आला था। प्रथम युद्ध चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में, बिलग्राम का युद्ध पंद्रह सौ चालीस में और मकबरा सासाराम में है इसका।
अब आते हैं बिहार के मध्यकालीन अभिलेख। बुद्ध सेन का बोधगया का अभिलेख, बिहार शरीफ अभिलेख, संग्राम गुप्त का पंचोभ ताम्रपत्र, फिरोज तुगलक का राजगीर जैन अभिलेख और शेरशाह का भभुआ अभिलेख, बल्लभ सेन का सोनो सोनोखेर अभिलेख और मोहम्मद बिन तुगलक का बेनीबन अभिलेख। यूरोपियों का बिहार आगमन। पुर्तगाली सर्वप्रथम आगमन व्यापारिक केंद्र हुगली बंगाल था, जिसमें सोरा का व्यापार करने आए थे। डच ने अपनी पहली फैक्ट्री पटना में सोलह सौ बत्तीस में लगाई थी, जिसमें सूती वस्त्र, अफीम और नील का निर्यात होता था। अंग्रेज, इनकी पहली फैक्ट्री जो थी वो पटना में थी। पटना में गोलघर का निर्माण इन्होंने सत्रह सौ छियासी ईस्वी में करवाया था। प्रथम अंग्रेज मजिस्ट्रेट चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में आए थे। अंग्रेज यात्री जॉन मार्शल पीटर मुडी थे। आधुनिक बिहार का इतिहास। प्रमुख विद्रोह नोनिया विद्रोह सत्रह सौ सत्तर से अठारह सौ में। इसका क्षेत्र तिरहुत, हाजीपुर, सारण व पूर्णिया था। कारण सोरा का व्यापार और नोनिया समुदाय द्वारा। तामर विद्रोह सत्रह सौ नवासी से अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में, क्षेत्र छोटा नागपुर, उरांव जनजाति द्वारा। कारण जमींदारों का विद्रोह, नेतृत्वकर्ता मुंडा, विष्णु मुंडा और मौजी मुंडा। बहावी आंदोलन, इसके प्रवर्तक मोहम्मद अब्दुल बराह अबर अरब के प्रमुख नेता जो थे वो थे बिलायत खां अली खां, इनायत अली खां, शाह मोहम्मद हुसैन। इसका बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र पटना था और इसमें भारत के संस्थापक जो थे सैयद अहमद रायबरेली थे। अब आते हैं लोटा विद्रोह पर। ये मुजफ्फरपुर जेल में हुआ था। कारण जेल में पीतल की जगह मिट्टी का लोटा दे दिया गया था। पहाड़िया विद्रोह, इसका स्थान संथाल परगना था। इसमें नेतृत्वकर्ता करिया पुलहर, चेरुंग, संवरिया आदि थे। परिणाम पहाड़िया सरदार प्लस अंग्रेज समझौता था। इसमें अंग्रेज प्रशासक अगस्टन क्विलफ्रेंड थे। ताना भगत विद्रोह उन्नीस सौ चौदह में स्वतंत्रता तक। प्रारंभिक नाम कुरुख धर्म है। नेतृत्वकर्ता जतरा भगत, जर्मन कैंसर बाबा के नाम से इन्हें जाना जाता था। इनकी प्रकृति धार्मिक एवं सुधार, आर्थिक सुधार की थी। गांधी ने आंदोलन में समामेलन था। कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस से बत्तीस में, क्षेत्र छोटा नागपुर। कारण चावल की शराब पर उत्पादन शुल्क लगाया गया था और सिंगराई मानकी के अधिकार छीन जाना और दिकुओं का द्वारा शोषण किया जाना, जिसके कारण से कोल विद्रोह हुआ था। इसके नेतृत्वकर्ता बुद्धू भगत और गंगा नारायण थे। परिणाम विनिमय रेगुलेशन का आरोपण ब्रिटिश प्रशासन कैप्टन थॉमस विल्किंसन ने किया था, जिसे कि उन्होंने वो अपने ना अपने हिसाब से उनका नाम किशुन साहब रखे हुए थे। संथाल विद्रोह क्षेत्र दामिने को कारण दिकुओं द्वारा शोषण, नेतृत्वकर्ता सिंधु कानू चांद तथा भैरव, प्रमुख अंग्रेज शासक कैप्टन अलेक्जेंडर। इसका परिणाम दामिन ए को का नाम परिवर्तन, नया नाम संथाल परगना, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम।
अब आते हैं बिहार, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में था। रोहिणी विद्रोह, स्थान देवघर जिला, वर्तमान में झारखंड का रोहिणी ग्राम। समय बारह जून अठारह सौ सत्तावन, सेना की बत्तीसवीं रेजिमेंट ने यह विद्रोह किया था। अंग्रेज अधिकारी विलियम, पटना के commissioner major general Lloyd Danapur सैन्य के प्रमुख थे। पटना में विद्रोह समय तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को, और इसमें अंग्रेज अधिकारी टेलर, कमिश्नर पटना, नेतृत्वकर्ता जो थे पीर अली थे, जो कि एक पुस्तक विक्रेता थे। कुंवर सिंह जगदीशपुर के जमींदार थे। इनकी प्रमुख विजय साहब शाहबाद, आरा और आजमगढ़ थी। इनकी मृत्यु छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को जगदीशपुर में हुई। कभी न हारने वाले विद्रोही नेता के रूप में इन्हें जाना जाता है। मुंडा विद्रोह अठारह सौ नवासी से उन्नीस सौ, इसके नेतृत्वकर्ता बिरसा मुंडा थे। अन्य नाम उलगुलान महान हलचल थे। कारण सामूहिक खेती, खूंटकटी की परंपरा को दिकुओं द्वारा अतिक्रमण और सेलर क्या पहाड़ी पर अंग्रेजों से पराजय। मैं बार बार दिकुओं के बारे में जो बोल रहा हूँ, दिकू मतलब बाहर से आए हुए लोग को कहते थे, ये जो लोकल लोग थे या जो वहाँ के आदिवासी लोग थे। बिहार में किसान आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह में, नेता महात्मा गांधी, कारण तिनकठिया कर प्रथा का विरोध। किसान सभा उन्नीस सौ बाईस से तेईस में, इसका स्थान मुंगेर में, अध्यक्ष शाह मोहम्मद, उपाध्यक्ष श्री कृष्ण सिंह व सिद्धेश्वरी चौधरी, सचिव नंद कुमार सिंह। अब आते हैं बिहार प्रांतीय किसान सभा में, इसके स्थान सोनपुर मेला में, अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती, सचिव श्री कृष्ण सिंह। बिहार प्रांतीय किसान सभा के सम्मेलन, प्रथम सम्मेलन स्थान सोनपुर, अध्यक्ष सहजानंद सरस्वती, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस। द्वितीय सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस, स्थान गया, अध्यक्ष पुरुषोत्तम दास टंडन। तृतीय सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ पैंतीस, स्थान हाजीपुर, अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती। बिहार के प्रमुख क्रांतिकारी बाबाजी ठाकुर दास, पटना में रामकृष्ण सोसाइटी की स्थापना उन्नीस सौ छह से सात तक किया। दी मदरलैंड समाचार पत्र का प्रकाशन किया। सविंद्रनाथ सान्याल पटना में अनुशासन अनुशीलन समिति की शाखा के संस्थापक। बनारस षड्यंत्र केस के तहत काला पानी बंदी जीवन पर पुस्तक का लेखन। बंकिम चंद्र मित्र अनुशासन समिति पटना की स्थापना में सहयोग। लिबर्टी लीग let's वितरण उन्नीस सौ पंद्रह में, सहयोगी टी के घोष, अखिल चंद्र दास गुप्ता और बिहार नेशनल कॉलेज के थे, जो कि बिहार नेशनल कॉलेज से थे। बैकुंठ शुक्ल हाजीपुर में क्रांतिकारी गतिविधियों में शामिल थे। फणींद्र घोष लाहौर षड्यंत्र के गवाह की बेतिया में हत्या की गई और मोतिहारी जेल में इनकी फांसी हो गई। बैकुंठ शुक्ल जो थे वो हाजीपुर में क्रांति गतिविधि में संलग्न थे। इन्होंने फणींद्र घोष लाहौर षड्यंत्र के गवाह की बेतिया में हत्या की और इनकी मोतिहारी जेल में फांसी हुई। मुजफ्फरपुर बम कांड तीस अप्रैल उन्नीस सौ आठ।
ये इसमें अभियुक्त जो थे खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी थे। इनका लक्ष्य था अंग्रेज जज किंग्सफोर्ड की हत्या करना, बल मगर उसकी जगह पर अंग्रेज वकील कैनेडी की पत्नी और पुत्री की हत्या हो गई, जिसके परिणाम स्वरूप प्रफुल्ल चाकी ने आत्महत्या कर ली और खुदीराम बोस को फांसी दी गई। खुदीराम बोस के वकील कालिदास बसु थे। बिहार में होम रूल लीग बांकीपुर पटना में इसकी स्थापना हुई थी सोलह दिसंबर उन्नीस सौ सोलह को। अध्यक्ष मजरूल हक थे। मुजफ्फरपुर शाखा के संस्थापक जनकधारी प्रसाद थे। अब आते हैं चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह में। चंपारण सत्याग्रह को गांधी जी का पहला सत्याग्रह कहा जाता है। इसने तिनकठिया प्रणाली का विरोध किया था। राजकुमार शुक्ल द्वारा गांधी जी को आमंत्रण लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह में दिया गया था, जिसके बाद वो आए थे यहाँ पर। इसमें प्रमुख आंदोलनकारी जो थे राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, मजरूल हक, ब्रजकिशोर प्रसाद और शंभू शरण थे। ये क्वेश्चन सड़सठवीं bpsc में पूछा गया है कि चंपारण सत्याग्रह के प्रमुख आंदोलनकारी कौन थे, तो याद रखिएगा राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, मजरूल हक, ब्रजकिशोर प्रसाद और शंभू शरण। चंपारण एग्रोरियन समिति, इसके गठनकर्ता एडवर्ड अल्बर्ट गेट जो थे उपराज्यपाल बिहार से थे। अध्यक्ष ए जी स्लाई थे। सदस्य गांधी जी, ए सी आदमी अदामी, कृत्यानंद सिंह, डी जे रीड एवं जी रैनी। चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी का पटना आगमन दस अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को हुआ था। मजरूल हक और बगान मालिक संघ के सचिव जेम्स विल्सन से भेंट की। इन्हें मोतिहारी गए थे ये पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को। बेतिया में ये बाईस अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को आए थे, जहां पर हजारीमल धर्मशाला में विश्राम किया था। चंपारण एग्रेरियन एक्ट उन्नीस सौ अठारह में पारित हुआ। मोतिहारी आश्रम की का शिलान्यास किया उन्होंने चौबीस मई उन्नीस सौ अठारह में। बिहार में अब आते असहयोग आंदोलन में, इसके समर्थन में छह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को बिहार में हड़ताल रहा। महात्मा गांधी द्वारा बिहार में राष्ट्रीय महाविद्यालय और बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन छह फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को किया गया। प्रिंस ऑफ वेल्स के पटना आगमन बाईस दिसंबर उन्नीस सौ इक्कीस पर हड़ताल हुआ। प्रमुख नेता शहाबुद्दीन जुबैर मुंगेर से थे, गुलाम इमाम पटना से थे, गोरख प्रसाद मोतिहारी से थे और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और धरणीधरन प्रसाद आदि भी थे। बिहार स्वराज दल उन्नीस सौ तेईस का गठन किया गया था। इसके अध्यक्ष नारायण प्रसाद थे और इमारत ए सरिया फुलवारी का गठन था किया गया था। फुलवारी में जिसका गठन किया गया था इसके संस्थापक मौलाना सज्जाद थे। कांग्रेस का गया अधिवेशन उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में हुआ था। इसके अध्यक्ष चितरंजन दास थे और स्वराज दल का गठन हुआ था। शाहाबाद से नशाबंदी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। अब आते हैं बिहार में साइमन कमीशन का बहिष्कार। लीड्स मैनिफेस्टो पर हस्ताक्षर एक नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को हुआ था। लीड्स मैनिफेस्टो पर हस्ताक्षर करने वाले बिहार के नेता अली इमाम, सच्चिदानंद सिन्हा और इस्माइल खां थे। अली इमाम की अध्यक्षता में पटना में सर्वदलीय सभा हुई थी। आयोग के सदस्यों का पटना आगमन हुआ था बारह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को। आयोग का स्वागत महाराज डुमराव द्वारा किया गया था। बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। दांडी यात्रा में बिहार के प्रतिभागी गिरिवरधारी चौधरी थे, जिन्हें कि कारो बाबू कहते थे। पटना में स्वदेशी संघ की स्थापना मई उन्नीस सौ तीस में हुई थी। सोडे से नमक बनाने पर बल दिया गया था और यहाँ पर सारण व चंपारण से नमक सत्याग्रह का प्रारंभ हुआ था। इसके प्रमुख नेता राजेंद्र प्रसाद मोतिहारी से थे और जे बी कृपलानी मोतिहारी से थे और विपिन बिहारी वर्मा सारण व चंपारण से थे। अब आते हैं हम लोग बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह पर। कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन बिहार से प्रारंभ हुआ था, जो कि ये तिरवा तिरपनवा अधिवेशन था। इसकी अध्यक्षता मौलाना अबुल कलाम आजाद ने की थी। बिहार के प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही थे और बिहार के व्यक्तिगत द्वितीय सत्याग्रही अनुग्रह नारायण सिंह थे। श्री कृष्ण सिंह की गिरफ्तारी गया में हुई थी और अनुग्रह नारायण सिंह की गिरफ्तारी पटना में हुई थी। बिहार में भारत छोड़ो आंदोलन, राजेंद्र प्रसाद की गिरफ्तारी नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को हुई थी। गिरफ्तार करता डब्ल्यू जी आर्चर जो जिलाधिकारी पटना में थे, इन्हें पटना के बांकीपुर जेल में रखा गया था। महाधिवक्ता बलदेव सहाय द्वारा त्यागपत्र दिया गया था। जयप्रकाश नारायण द्वारा आजाद दस्ते का गठन हुआ था राजविलास जंगल नेपाल में। वो भाग के नेपाल चले गए थे, जहां पर उन्होंने ये चीज किया था। छात्रों का कांग्रेस प्रस्ताव का समर्थन अंजुमन इस्माइल इस्माइलिया हाल था। महिला चरखा क्लब कदम कुआं पटना में द्वारा जुलूस निकाला गया था, जिसकी अध्यक्षता श्रीमती भगवती देवी ने की थी, जो कि राजेंद्र प्रसाद की बहन थी। और जयप्रकाश नारायण द्वारा ध्रुव बल की स्थापना हुई थी। अब आते हैं पटना सचिवालय गोलीकांड पर। इसका समय ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस था। इसके अभियुक्त डब्ल्यू जी आर्चर थे, जो कि जिलाध्यक्ष थे पटना के। इसमें सात छात्रों की मृत्यु हुई थी। आप इस चीज को देख सकते हैं, इस मेमोरी को। इसमें सबसे पहले पटना सचिवालय गोलीकांड में शहीद जो हुए थे वो उमाकांत प्रसाद सिंह, राजेंद्र सिंह, जगपति कुमार, सतीश प्रसाद झा, राम गोविंद सिंह और देवीपाल चौधरी और रामानंद सिंह थे। ये सब सारे के सारे जो है इनकी इनकी मृत्यु हो गई थी जब ये सचिवालय पर झंडा फहराने के लिए जा रहे थे और इनकी याद में सचिवालय के सामने ही इनकी कांसे की मूर्ति बनी हुई है, जो ये दिखा रहे हैं जो हम सचिवालय जा रहे हैं, और इनकी शहादत को हम लोग अभी भी नमन करते हैं। अब आते हैं परीक्षा की दृष्टि से। श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में बिहार में प्रांतीय सरकार का गठन हुआ था दो जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को। बिहार प्रांतीय कांग्रेस सभा उन्नीस सौ उनतीस के संस्थापक सचिव थे श्री कृष्ण सिन्हा और राजकुमार शुक्ल के गांव का नाम था मुरली भरहवा। तो ये थे आज ये दूसरी वीडियो थी बिहार स्पेशल दृष्टि से। अभी मैं तीसरी वीडियो भी बहुत जल्द लेकर आऊंगा। आप इस चैनल पर बने रहें। यदि आपको ये पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, अपने बहुमूल्य सुझाव हमें देना ना भूलें। धन्यवाद।